जनपत में तेजीत के साथ पाउपसार रहे कोरोना वाइरस संक्रमन पर प्रोभावी नियंतरण वरोग थाम को लेकर जिला प्रसासन पूरी तरह से मुस्ताइद है। जनपत में 17 से अधिक ऑक्सिजन प्लांटों को सुचारो रूप से संचालित किया जा रहा है। लगबक 3000 से अधिक बेड़ बी पर्याक मात्रा में उपलब्द हैं। वहीं एम्स में विबन प्रकार के सविदाएं भी उपलब्द करा दी गई हैं। इस समानल में मेडिया कर्मियों से बात करते हुए जलातकारी विजय किरन आनंदी बताया। नहीं अभी जैसे प्रती एक दिन हमारे करीब 9000 से जादा टेस्ट हो रहे हैं। और उसमें जो पॉजिटिविटी आ रही है। जैसे कल हमारे आँ अभी एक्टिव केसे 1600 हैं और 300 से 400 आक्टिव केसे हैं। तो पॉजिटिविटी दर अभी कम हैं। यह हम उमीद करते हैं। यह ट्रेंड रहेगा। और हॉस्पिटलाइजेशन बहुत कम रही हैं। तो किसी को कोई इसमें पैनिक होनी की कोई से जिनी नहीं। लेकिन फिर भी हमारी पूरी तैयारी है। हमारे सबी हमारे सत्रा से ज़्यादा ऑक्सिजन प्लैंट संचालित ह और हमारे यहां 3000 से ज़्यादा बेट्स उपलब्द हैं। आज की तारिक में ICU बेट्स भी परियाद मातर में उपलब्द हैं। और सारे हमारे हॉस्पितालों में सभी अधिकारियां द्वारा स्वास टीम्स वारा ब्रमन किया जा रहा है। अभी तैयारी है। बियारी मेड सारी तैयारियां की गई हैं और वहां पर लगतार निगरानी की जा रही है। स्टाफ हमारे उपलब्दे सब ट्रेंड हैं। परिडिनेस के लिए हमारे पूरी तैयारी है। साती साथ लेकिन सबसे बड़ा कवच हमारा वैक्सिनेशन हैं। मैं आगरा करूँगा आपके कारियों और कोवेट के प्रबंदन में लगे हुए हैं उनको तुरंत बूस्टर डोस लगाने हैं और जिनका दूसरा डोस भी हो गया वो जरूर अगर बूस्टर डोस के लिए ड्यू हैं प्रिकॉशनरी डोस के लिए ड्यू हैं वो जरूर लगवा दें। और 15 से 17 साल के ब हमारे चात्राएं हैं वो भी हमारे स्कैम्स में आके